हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Jarvis Campus में। आज हम बात करने वाले factorization के बारे में। factorization तो यहाँ पे इसका क्या मतलब होता है वो पहले पता लगाते। factorization यानी कि फैक्टर्स निकालना। किसके फैक्टर्स निकालेंगे? तो कि हमने जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस पढ़े थे, राइट, उसी के ही हम यहाँ पे फैक्टर्स निकालेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं कि एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में हमने क्या पढ़ा था। वहाँ पे हमने क्या पढ़ा था तो कि दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन दिए जाते थे छोटे-छोटे, यानी कि टू टर्म वाले, राइट। फिर उसको क्या करते थे, उसको हम मल्टीप्लाई करके एक क्या बनाते थे, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बनाते, या फिर उसको डिवाइड करके एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बनाते थे, राइट। पर अभी यहाँ पे क्या होगा तो कि यहाँ पे जो भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होगा उसके पहले फैक्टर्स निकालेंगे, फिर जाके वो जो फैक्टर्स है उसके हम यहाँ पे कॉमन निकालेंगे उसमें से कुछ, या तो फिर उसके अकॉर्डिंग कुछ ना कुछ यहाँ पे हम काम करने वाले हैं। तो वो क्या होगा वो जानते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे कॉमन फैक्टर निकालना सीखेंगे। कॉमन फैक्टर क्या होता है? तो कि कॉमन फैक्टर यानी कि आप सोचो कि दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन दिए गए, उसमें से क्या-क्या चीज़ कॉमन निकलती है, वो कैसे निकालने और क्या करना होता है उसमें वो जानेंगे। और कॉमन फैक्टर के थ्रू हम यहाँ पे factorization कैसे करेंगे ये भी जानेंगे। साथ ही साथ हम यहाँ पे ये जानने वाले कि जो factorization मेथड है उसमें रीग्रुपिंग मेथड जो है वो क्या होती है, यानी कि यहाँ पे हम क्या करेंगे तो कि जो फैक्टर्स होंगे उनको रीग्रुप करेंगे, रीअरेंजमेंट करेंगे, या फिर कुछ ना कुछ यहाँ पे करते हैं, क्या करते हैं वो उसी टाइम हम जानेंगे। साथ ही साथ हमने जो आइडेंटिटीज पढ़ी थी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में, उसके अकॉर्डिंग कोई भी एक्सप्रेशन का फैक्टर अगर फाइंड करना हो तो वो कैसे फाइंड करेंगे वो जानेंगे। और फिर ये जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन हमने पढ़े थे यानी कि पॉलिनोमियल जो पढ़े थे, तो उनका डिवीज़न अगर हमें अप्लाई करना है तो वो कैसे अप्लाई करेंगे वो जानेंगे। तो ये सब जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। Thank you.